कि आप आपको जो है आज बताएंगे रिलेशन्स के बारे में रिलेशन्स को देखिए बहुत लोग बहुत टफ समझते हैं लेकिन बहुत ही सिंपल होता है और बहुत इस इजी मेध्रड से आपको बताएंगे और मेरे वीडियो को आप जो है लाइक और सब्सक्राइब करें और शेर भी करें ठीक है दोस्तों को भी बताएं और आपको गारेंटी में देता हूं कि आपको 100% समझ में आएगा ठीक है तो अब देखिए रिलेशन्स को हम कैसे पढ़ते हैं कि रिलेशन्स रिलेशन्स, रिलेशन्स श्क स्टाइब के आपको पढ़ने हैं आपने नल सेट पढ़ा होगा ठीक है नल सेट में क्या पढ़ा था कि जैसे उसमें कोई एलेमेंट नहीं होता है तो क्या होता है नल सेट होता है या इंपटी सेट होता है ठीक है वैसे इसमें इंपटी रिलेशन में भी कोई रिलेशन जब नहीं होगा तो उसे हम कहेंगे वा तो आप देखेंगे की कोई झी दो नमबर को माइनस करें तो थैन कभी नहीं आएगा जैसे 12 माइनसरी करते है तो थी वाईनसरी करते हैं तो आप देखेंगे को तो आपका 10 नहीं आ है तो ऐसे जैसे आप देखते हैं कि कोई सी स्कूल और उसमें कहा जाया कि दो बर्दर को बुला लाई ये तो दो बर्दर जो सब्सकोर में पॉर्दर होते हैं तो उसमें क्या देखेंगे कोई डिलेसन होता ही नहीं है तो आशे क्यान का टिक है इसके बाद है इनुवर्सर अब इनुवर्सर रिलेस्ट को देखिए कैसे समझेंगें इनुवर्सर रिलेशन के लिए कि जैसे माल लेगे थी दूबज्टें छोल में और दोनों के बीच 3M का difference 3M का difference इसका मतलब क्या हुआ दोनों बच्चे यूनीक होगे 3M का difference का मतलब हो गया बहुत जाला contemporary छीक है इस तरह इभusement पाए जाएगा हो दो वो भाए लिखन के और में को इसको हम एसे निखाते हैं एक्रॉस ए सबसेट एक्रॉस ए इसको इस तरह से हम दिखाते हैं ठीक है इसके बाद आता है आइंटी डिलेशन को हम कैसे समझेंगे लेट ए वान टू थ्री यह सेट है हमारे पास तो आइंटी डिलेशन के अंदर क्या होना चाहिए इसका इसका मतलब वन के साथ रिलेशन होना चाहिए तो यह आपका हो जाएगा आइंटी डिलेशन ठीक है इसमें और कोई एलिमेंट्स नहीं होने चाहिए मतलब 1 का 1 के साथ 2 का 2 के साथ 3 का 3 के साथ every identity relation हीजिए reflexive relation but every reflexive relation may not be identity relation तो यह आपका identity relation हो गया अब अब आपको पढ़ना है reflexive relation reflexive relation को कैसे करेंगे इसी सेट के लिए देखिए 1 1 2 2 3 3 1 3 यह आपका reflexive relation है यह भी reflexive है यह भी reflexive है इसमें देखिए every element of a related to itself और इसमें देखिए 1 का 1 है 2 का 2 है 3 का 3 है इसमें और जादे भी है ठीक है इसमें जादे भी हो सकते हैं तो reflexive relation में इसेल्फ होना चाहिए और एक्स्ट्रा भी हो सकता हूं कि सेमेक्टिक रिलेशन सेमेक्टिक रिलेशन को आपको कैसे समझना है जैसे माली जी हमारे पास ऐसा है 1221 जाओ इसको देखेंगे और चेंज करेंगे वन को यहां रखेंगे तो इसका चेंज करने के बाद यह मिल जाएंगा इसको देखिए इसका और चेंज करेंगे तो त्रिवां इसके अंदरे या म kitchen सक만रा एक कभी क्या होता है किन इससे हो जाता कि मॉए हम्हान है Good- aparece हैガ elevation अभिया हंने देखना कि सेमेट्टी है कि नहीं दूलें में सेमेंट्री नहीं तो यह से में इसके बाद आता है टांश्टीव कि हाँ देखिए टांश्टीव रिलेशन कैसे हम करेंगे एक मैं पहले एक्जामपल लेकर समझा रहा हूं आपको जैसे आर ले लिए आप इसमें देखेंगे कि टांश्टीव कैसे है देखिए इसमें इसका सेकेंड एलिमेंट और इसका फर्स्ट एलिमेंट इन दोनों को कर देखें इसको समझने के लिए आप इस तरह से बनाएंगे और इसको समझने के लिए आप इस तरह से बनाएंगे और फर्स्ट का सेकेंड से फर्स्ट सेकेंड ठीकर और इसकेंड का थर्ड तो आप जैसे कंपोजी समस्ते हैं तो वन थ्री आना चाहिए तो से इसमें फैड है ये लेकिना स्टलेस पर नहीं तो इसमें एक कंदिशन आपकी ये दिखा रहे है इस में तो दोनों थैट हो जाएगा है तो ये ट्रांस्टीब सो आरीज ट्रांश्टिक ठीटा अब मैं नेक्स एक्जाम्फल ले रहा हूं देखिए 1A 2B 3C इस तरह के एक्जाम्फल में हम ट्रांश्टिक कैसे चेक करेंगे बहुत कन्फूजन होता है तो इसमें आप देखेंगे कि इसका 2nd place A है और A किसी भी order pair में 1st place नहीं है ठीक है तो आप जा करेंगे यहाँ एक ट्रांश्टिक भी है अब देखिए यहाँ से जैसे 2 भी है तो इसमें 2nd place पर B है लेकिन किसी भी order pair में 1st place भी नहीं है ठीक है और यहाँ भी देखेंगे कि 3 और C है तो C 2nd place पर है लेकिन किसी भी order pair में 1st place पर C नहीं है ठीक है तो आप लिखेंगे कि यह ट्रांश्टिक भर अब कैसे करते हैं देखिए आप लेकिन सिन्सराइ लोग तो आप तो इसमें लोग से करते हैं 1st place और लोग लोग नहीं है there is no order pair in R which has A as the first element मतलग second second element A है तो first पर A नहीं है ठीक है same इसी तहां से इसके लिए भी लिखेंगे similarly similarly 2V and 3C as same इस कोशन में बहुत ही कंफ्यूजन होता है तो आप इस समझ लीजिए कि second place पर अगर A है तो first place पर A नहीं है ठीक है तो हमारा क्या होगा इस तरह से लिखेंगे और यह हमारा पुरा complete solution हो जाएगा ठीक है इसमें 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 लेते हैं ठीक है अब पाइलर लाइंस के लिए एक ऐसा सेट लेते हैं इसमें पाइलर लाइंस का फिस्ट रिफ्लेक्सिव इसमें रिफ्लेक्सिव पहले दिखाना पड़ेगा ठीक है रिफ्लेक्सिव में लेटल फक्रेक्सिव इसमें इसमें क्या करेंगा याउन पालल तू यलोग कोई भी लाइन एक सिंगल लाइन इससे पाइलल होगी ठीक है तो यहां से बली सकते हैं L1 L1 belong to R So R is reflexive Second Symmetric Symmetric Relation Symmetric Relation में देखिए इसमें एक और लाइन लेते हैं L1 L2 के पहलाल है तो लिखेंगे Let L1 L2 belong to R Sorry Belong to L L1 L2 belong to L Such that L1 L2 belong to R implies that L1 parallel to L2 L1 L1 L2 के पहलल है तो L2 L1 के पहलल होगा implies that L2 parallel to L1 This can be written as L2 L1 belong to R So R is So R is R is Symmetric So R is Symmetric Third case Transitive Transitive में Transitive में हमें साथ 3 lines आपको लेना पड़ेगा L1 L2 L3 belong to L L means set of lines Such that L1 L2 belong to R And L2 L3 belong to R implies that L1 parallel to L2 and L2 parallel to L3 आप देखेंगे L1 L2 के पहलल है L2 L3 के पहलल है तो L1 L3 भी पहलल होगा ठीका? इसके L1 पहलब L3 This can be written as L1 L3 belong to R ठीका? So R is Transitive आप देखेंगे Reflexive इससफाई कर रहा Semectivity इससफाई कर रहा और Transitive इससफाई कर रहा तो from First, Second and Third From First, Second and Third R is An Equivalence Relation Equivalence Relation यह इसका Complete आई सेसफाई, दो किओेंगे